नमस्कार, मैं हूं गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में। विश्वकर्मा योजना शुरू, शिवराज बोले नाई, मालाकार, धोबी, दर्जी और मोची आधुनिक भारत के विश्वकर्मा। नाई, मालाकार, धोबी, दर्जी और मोची ये सब आधुनिक भारत के विश्वकर्मा हैं। पीएम विश्वकर्मा का लाभ उठाकर ये अपनी आने वाली पीढ़ियों तक अपना हुनर पहुंचाएंगे। इन्हें अपना व्यवसाय करने के लिए लोन दिया जाएगा। प्रशिक्षण के दौरान स्टाइपेंड भी दिया जाएगा। सोमवार को स्कूल्स में छुट्टी घोषित। लगातार हो रही बारिश के कारण उज्जैन जिले में हालात बिगड़ते जा रहे हैं। यही कारण है कि जिला कलेक्टर कुमार पुरुषोत्तम ने सोमवार को जिले के सभी शासकीय और अशासकीय स्कूल्स की छुट्टी घोषित कर दी। उज्जैन में मौसम विभाग द्वारा जारी की गई भारी बारिश की चेतावनी और लगातार तेज वर्षा के कारण 18 सितंबर 2023 सोमवार को कक्षा पहली से कक्षा बारहवीं तक के छात्र छात्राओं के लिए अवकाश घोषित किया गया। सीएम शिवराज ने किया ladli behna आवास योजना का शुभारंभ। सीएम शिवराज ने एमपी की लाडली बहनों को एक और नई सौगात दी। सीएम ने आज कुशाभाऊ ठाकरे सभागार में आयोजित कार्यक्रम में मुख्यमंत्री ladli behna आवास योजना का शुभारंभ किया। इस योजना के लिए आवेदन फ्री में होंगे। योजना से प्रदेश में चार लाख पचहत्तर हजार से ज्यादा हितग्राही लाभान्वित होंगे। फसल क्षति की भरपाई करेगी शिवराज सरकार। एमपी में जारी बारिश के बीच किसानों के लिए राहत भरी खबर है। सीएम शिवराज ने कहा कि जिन किसानों की फसल क्षति हुई उनका सर्वे कराकर बीमा कंपनी और सरकार नुकसान की भरपाई करेगी। कई जिलों में सोयाबीन समेत अन्य फसलों को भारी नुकसान हुआ है। तालाब फूटने से बह गया पूरा परिवार। एमपी में भारी बारिश अपना कहर बरपा रही है। झाबुआ जिले के पाड़ा धामंजर में एक तालाब फूट गया। थांदला थाना इलाके में हुई इस घटना में एक पूरा परिवार बह गया। इस परिवार के सात सदस्य लापता हैं, जबकि एक की मौत की खबर है। मामले की जानकारी मिलने पर प्रशासन में हड़कंप मच गया। फिलहाल राहत बचाव दल की टीम्स परिवार की तलाश कर रही हैं। दिल्ली मुंबई ट्रैक की मिट्टी बहने से 24 ट्रेन डाइवर्ट। रतलाम मंडल के पंच पिपलिया और अमरगढ़ के बीच रेल ट्रैक की मिट्टी बह गई। दिल्ली मुंबई का रेल ट्रैक प्रभावित हुआ। इसकी वजह से 24 ट्रेन को डाइवर्ट रूट से चलाया जा रहा है। चार को शॉर्ट टर्मिनेट किया गया, वहीं सात ट्रेन निरस्त करनी पड़ी हैं। धार जिले के दौरे पर सीएम शिवराज। सीएम शिवराज सिंह आज धार जिले के दौरे पर रहेंगे। इस दौरान वो बदनावर में मुख्यमंत्री जन आशीर्वाद यात्रा में शामिल होंगे। दोपहर सवा तीन बजे सीएम शिवराज इंदौर से बदनावर के लिए रवाना होंगे। शाम पांच बजे बदनावर में जन आशीर्वाद यात्रा में शामिल होंगे। साथ ही जनसभा को संबोधित करेंगे। रात करीब आठ बजकर पचास मिनट पर सीएम भोपाल वापस आएंगे।
इंडिया की पहली रैली कैंसिल। भोपाल में होने वाले विपक्षी गठबंधन इंडिया की पहली रैली रद्द हो गई है। एमपी कांग्रेस अध्यक्ष और पूर्व सीएम kamalnath ने इसकी जानकारी दी। इस फैसले के बाद बीजेपी नेताओं की ओर से विपक्षी दलों पर कटाक्ष किया गया। कांग्रेस के मध्य प्रदेश प्रभारी रणदीप सिंह सुरजेवाला ने कहा कि कांग्रेस अध्यक्ष और इंडिया गठबंधन के दूसरे पार्टनर के साथ चर्चा जारी है। रैली कब होगी, कहां रहेगी, अभी आखिरी फैसला नहीं हुआ है। वोट की लड़ाई नहीं, धर्म और अधर्म की लड़ाई है। सीहोर में जनसभा को संबोधित करते हुए केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने कहा कि एमपी में वोट की नहीं, धर्म और अधर्म की लड़ाई है। ये लड़ाई उनसे है जो राम का नाम लेते हैं और कोर्ट में हलफनामा देकर राम के अस्तित्व को नकारते हैं। उन्होंने कहा कि ये कोई सामान्य चुनावी लड़ाई नहीं होगी, ये उन लोगों का गठबंधन है जो सनातन धर्म को नष्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। लंपी वायरस का कहर जारी, पंद्रह गौवंश की मौत। भोपाल में लंपी वायरस का कहर जारी है। लंपी वायरस से पंद्रह गोवंश की यहां मौत हो गई। अब तक 130 गौवंश संक्रमित मिले। पशु चिकित्सा विभाग ने बत्तीस गौवंश को जहांगीराबाद स्थित आश्रय स्थल में रखा। लगातार संक्रमित हो रही गौवंश से पशु चिकित्सकों की चिंताएं बढ़ गई हैं। पिछले दो दिनों में लंपी वायरस से तीन गौवंश की मौत हुई। प्रतिदिन दस गौवंश शहर में संक्रमित मिल रहे हैं।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।